अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आपका मेरे channel NTA NET Frogh-e-Adab में स्वागत है, खैर मकदम है, खुश आमदीद है, मोस्ट welcome है। आज मैं आपके सामने Orissa secondary school teacher eligibility test लेकर हाजिर हूँ, सेकेंड 2021, सब्जेक्ट उर्दू, उर्दू के तमाम मुमकिन सवालात मा जवाबात, Part-1। तो आइए बिना देर किए शुरुआत करते हैं, let's start now. उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर फर्स्ट टाइम आप मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। तो सबसे पहले मैं Orissa secondary school teacher eligibility test है, तो क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले हम सबसे पहले उसके सिलेबस को देखेंगे कि क्या क्या सिलेबस है। तो आइए बिना देर किए शुरुआत करते हैं, let's start now. सबसे पहले हम उसके सिलेबस के बारे में, तो Orissa secondary teacher eligibility test ये जो है आपका 60 मार्क्स का एग्जाम होगा और एमसीक्यू होगा। In Urdu there will be 60 questions in all each questions will carry 1 marks. There will be 4 options answer for each questions. Obtain the correct answer will be selected. The question will be MCQ pattern. MCQ में होगा। तो यहाँ पर देखिए नस्र से 10 क्वेश्चंस होंगे, नज्म से 10 क्वेश्चंस होंगे, ड्रामा, नावल, अफसाने से 10 क्वेश्चंस होंगे, आज ग्रामर से आपके 10 क्वेश्चंस होंगे, पेडागोजी से 10 क्वेश्चंस होंगे और नामालूम इबारत और मशहूर ड्रामा या अनसिन, अनसिन पैसेज और अदीबों के बारे में आपसे 10 क्वेश्चंस होंगे। तो आइए यूनिट 1 है नस्र, जो 10 क्वेश्चंस होंगे उसमें सबसे पहले है हिंदुस्तानी तहजीब के अनासिर, सैयद एहतशाम हुसैन का की ये तसनीफ़ है। उसके बाद है कौमी यकजहती, प्रेमचंद का है। उसके बाद हमारी आज़ादी, अबू, अबुल फैज़ सहर का है। उसके बाद उड़ीसा में उर्दू ज़बान का इर्तिका, उड़ीसा में उर्दू ज़बान का इर्तिका, बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन। उसके बाद यूनिट 2 में बंजारा जो नज़ीर अकबराबादी की नज़्म है। उसके बाद जलवे दरबार दही अकबर इलाहाबादी की नज़्म है। एक आरजू डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल की नज़्म है। उसके बाद है आइंस्टाइन की वफ़ात डॉक्टर करामत अली करामत की है। उसके बाद मक्खी चूस फैज़ संबलपुरी की है। उसके बाद गज़लियात में मीर तकी मीर, ख्वाजा मीरदाद, गालिब और हसरत, ये सब शामिल है गज़लियात में। उसके बाद यूनिट 3 हम देखते हैं ड्रामा, नावल, मुख्तसर अफसाने। ये तीन हैं जो अफसानी नस्र में ड्रामा है, नावल है, मुख्तसर अफसाने हैं। तो ड्रामा में खाना जंगी प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब का है। उमराव जान अदा ये नावल है, मिर्ज़ा हादी रुसवा का है। और उर्दू के 13 अफसाने कफन आनंदी अतहर परवेज का है। ये, ये तसनीफ़ है।
उसके बाद है आपका यूनिट फोर कवायद ग्रामर पे है, जिसमें इस्म, फ़ेल, हर्फ इन सब के बारे में आएगा। उसके बाद ज़मीर है, सिफत है, जुमला साजी है, साबिका व लाहिका है, इमला है, मुतशाबा और मुतज़ाद अल्फाज है, गलत जुमले और उनकी इस्लाह है, इज़ाफ़त है, मुहावरे और ज़रबुल अमसाल है। यूनिट फाइव है पेडागोजी, उर्दू पढ़ने के फ़राइज़ व मकासिद, अगराज़ व मकासिद, मादरी ज़बान के ताल, तालीमी तालीम की अहमियत, मादरी ज़बान के तालीम की अहमियत, इजमाली और तफसीली मुताला पर महारत, तदरीस नसर नज़्म कवायद है, दरस तदरीस में ज़िमनी मुताला, इशारात सबक, जांच के मुख्तलिफ़ तरीके, तहरीरी महारत, ये सब आपके सिलेबस में शामिल है। सिक्सटी क्वेश्चंस होंगे जो आपको इसके। उसके बाद है यूनिट सिक्स जो खान नाख्वानदा जो अनसीन पैसेज वगैरह आएंगे उनसे पैसेज वगैरह दिए जाएंगे, उनसे भी क्वेश्चंस होंगे, जिसमें नाख्वानदा इबारत से सवाल, मशहूर अदबा की खिदमात, अल्ताफ़ हुसैन हाली है, न्याज़ फ़तेहपुरी है, अली सरदार जाफरी है, अमीर खुसरो है, मजरूह सुल्तानपुरी है, इन सब से आप क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो सिक्सटी क्वेश्चन पर यह मुश्तमिल है ये टेस्ट जो आपको देने हैं, आप आसानी से क्वालिफाई कर सकते हैं। आप मेरे चैनल को फॉलो कीजिए और चलिए आइए बिना देर शुरुआत करते हैं। पहले फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, नज़्म किस ज़बान का लफ्ज़ है और उसके क्या मानी है? तो चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, पाँच सेकंड का वक्त दिया जा रहा है, आप जवाब देने की कोशिश कीजिए। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर नज़्म अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मानी है पिरोना, लड़ी में पिरोना, मोती पिरोना, तागे तागे में मितो मोती पिरोना, तागे में मोती पिरोना नज़्म का अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मानी पिरोना भी होता है, लड़ी में पिरोना होता है या तागे में मोती पिरोना। क्वेश्चन नंबर टू है, नज़ीर अकबर आबादी की विलादत कब और कहाँ हुई? इसका सही जवाब है ऑप्शन एक, सत्रह सौ चालीस ईस्वी को दिल्ली में हुई थी। क्वेश्चन नंबर थ्री है, ज़ैल में से कौन सी नज़्म नज़ीर अकबर आबादी की नहीं है? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सुबह उम्मीद, ये नज़ीर अकबर आबादी की नज़्म नहीं है बल्कि यह अल्लामा शिबली नुमानी की नज़्म है।
क्वेश्चन नंबर फोर है, नज़ीर अकबराबादी की नज़्म बंजारा किस हैयत में है? यह आपके निसाब में शामिल है। नज़ीर अकबराबादी की नज़्म बंजारा किस हैयत में है? इसका सही जवाब है ऑप्शन थ्री, मुखम्मस की हैयत में है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, एक आरज़ू किस शायर की मशहूर नज़्म है? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर थ्री, इकबाल की मशहूर नज़्म है। ये भी आपके निसाब में शामिल है। क्वेश्चन नंबर एट है, इकबाल की पहली मतबुआ नज़्म कौन सी है? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर थ्री, हिमाला उनके दीवान की पहली नज़्म है ये और पहली मतबुआ नज़्म भी है, छपने वाली नज़्म है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, ए, क्वेश्चन नंबर सेवन है, इकबाल का दूसरा शेरी मजमुआ कब और किस नाम से शाये हुआ? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर टू, उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी को बाले जिब्रील के नाम से शाये हुआ। क्वेश्चन नंबर एट है, नावल उमराव जान अदा में खानम की बेटी का नाम है। इसका सही जवाब है ऑप्शन टू, बिस्मिल्लाह। नावल उमराव जान अदा में खानम की बेटी का नाम क्या है? बिस्मिल्लाह नाम है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, ज़ैल के किस नावल में फ्लैशबैक की तकनीक का इस्तेमाल किया गया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन फोर, उमराव जान अदा। फ्लैशबैक टेक्निक उसको कहते हैं जिसमें बचपन की ज़िंदगी को दोबारा से रिप्ले करके दिखाया जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, नावल उमराव जान अदा का किरदार फैज़ अली का मनसब या पेशा क्या है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर थ्री, डाकू। वो एक डाकू है फैज़ अली, इसमें क्या है? एक डाकू है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, नावल उमराव जान अदा कुल कितने हिस्सों पर मुश्तमिल है? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर टू, पच्चीस हिस्सों पर मुश्तमिल है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, मिर्ज़ा हादी रुसवा का इंतकाल कब और कहाँ हुआ?
इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर टू, उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी को हैदराबाद में हुआ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, ए, थर्टीन है, मिर्ज़ा हादी रुसवा का पहला नावल कौन सा है? इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर एक, अफशाए राज। ये मिर्ज़ा हादी रुसवा का पहला नावल है, पहला अदबी तख्लीक है, पहली अदबी तहरी तख्लीक है उनकी। मिर्ज़ा हादी रुसवा का नावल उमराव जान अदा कब शाये हुआ? इसका सही जवाब है ऑप्शन एक, अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में शाये हुआ था। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, इकबाल की फारसी मसनवी असरार खुदी का तर्जुमा प्रोफेसर आर ए निकलसन ने किस सन में किया था? इसका सही जवाब है ऑप्शन एक, सन 1920 ईस्वी में इकबाल की फारसी मसनवी असरार खुदी का तर्जुमा प्रोफेसर आर ए निकलसन ने 1920 ईस्वी में किया था। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, इकबाल का आखिरी सवाल है, इकबाल का दूसरा शेरी मजमुआ कब और किस नाम से शाये हुआ था? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन टू, उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में ईस्वी में बाल जिब्रील के नाम से शाये हुआ था। दोस्तों मेरी वीडियो आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। आज के लिए इजाज़त दीजिए अपने दोस्त Taufique Ansari को। अल्लाह हाफिज़।